पीएड का पूरा नाम बैचलर ओफ एजुकेशन है जो एक सनातक शिक्षा योग्यता है जो शिक्षन करियर के लिए तयार करती है भारत में यह आम तोर पर एक दो साल का कोर्स होता है जो उम्मीदवारों को स्कूलों में शिक्षक बनने के लिए आवश्यक शैक्षिक और पेशेवर्क शमताओं से लैस करता है इस कोर्स को पूरा करने के लिए उम्मीद्वार को कम से कम एक सना तक की डिग्री होनी चाहिए। B.A.D. कार्यक्रम में शिक्षन के सिध्धान्त, बाल मनो विज्ञान, शिक्षा प्रबंधन और शिक्षा तकनीक सहित कई विशय शामिल होते हैं। इस कोर्स के अंतरगत उम्मीद्वारों को विभिन शिक्षन तकनीकों, कक्षा प्रबंधन कौशल और शिक्षन सामग्री के निर्मान में प्रशिक्षित किया जाता है। इसमें प्रैक्टिकल टीचिंग सेशन भी होते हैं जहां उम्मीदवारों को असली कक्षाओं में शिक्षन का अभ्यास करने का मौका मिलता है बीएट डिग्री के बाद उम्मीदवार विभिन राज्य सरकारों और केंद्रीय सरकार द्वारा आयोजित शिक्षक पात्रता परिक्षाओं टीएटी में भाग ले सकते हैं जैसे सीटेट, एचटेट, यूपीटेट, आदी, शिक्षा के क्षेत्र में इस प्रकार की योग्यता से व्यक्ति अधिक प्रभावी और जानकार शिक्षक बन सकता है जो छात्रों के विकास और शिक्षा में महत्वपूर्ण योगदान दे सकता है यह शिक्षक के पेशेवर के विकास के लिए एक आधारशिला के रूप में काम करती है बीएड कार्यक्रम में शिक्षा के सिध्धानतों और शिक्षन के विविध द्रिष्टिकोणों का अध्ययन शामिल होता है जैसे कि प्रगति शील, निर्मानवादी और सहकारी शिक्षन विधिया इसमें शिक्षकों को विभिन शेक्षिक प्रध्योगिकियों और मीडिया का उप्योग करने का प्रशिक्षन भी दिया जाता है ताकि वे छात्रों को अधिक सजीव और आकरशक तरीके से सिखा सके कार्यक्रम के अन्य महत्वपून पहलूँ में शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा दर्शन, शिक्षा इतिहास और शिक्षा प्रशासन और नेत्रित्व शामिल है शिक्षा मनोविज्ञान चात्रों के सीखने और विकास की प्रक्रियाओं को समझने में मदद करता है जबकि शिक्षा दर्शन शिक्षा के मूल्यों और उद्देश्यों के बारे में गहराई से सोचने की क्षमता प्रदान करता है शिक्षा के इतिहास से शिक्षक विभिन शिक्षन प्रथाओं और सिध्धानतों के विकास को समझ सकते हैं और शिक्षा प्रशासन उन्हें स्कूल और कक्षा के प्रबंधन में कुशल बनाता है। इसके अलावा, बियड कारेक्रम चात्रों को विशेश, शिक्षा, वयस्क शिक्षा और शैक्षिक परामर्ष जैसे विशेश क्षेत्रों में ज्ञान और कौशल प्रदान करता है। इस डिगरी के माध्यम से शिक्षकों को चात्रों की व्यक्तिगत और शैक्षिक जरूर्तों को पूरा करने के लिए आवश्यक समवेदन शीलता और समझ विक्सित होती है। शिक्षक विभिन्न शिक्षा शास्त्रिय तकनीकों को सीखते हैं जो उन्हें अपनी कक्षा में विविधता और शामिल करने की क्षमता देती है। इसके साथ ही B.E. कार्यक्रम मूल्यांकन के तरीकों और परीक्षणों के निर्माण में भी प्रशिक्षण देता है ताकि शिक्षक प्रत्येक छात्र की प्रगती और समझ का सही आकलन कर सके। अभ्यास के लिहाज से B.E. पार्ठिक्रम में शिक्षण, प्रशिक्षण और इंटर्नशिप का एक महत्वपून भाग होता है। छात्रों को वास्तविक स्कूलों में जाकर अनुभवी शिक्षकों के मार्ग दर्शन में शिक्षण का प्रायोगिक अनुभव प्राप्त करना पड़ता है। इस दौरान वे कक्षा प्रबंधन, छात्र संगठन और शिक्षण कौशल को व्यावहारिक रूप में लागू करते हैं। B.E. डिग्री हासिल करने के बाद शिक्षकों के पास विभिन्न शिक्षण अवसर खुल जाते हैं। वे सरकारी और निजी स्कूलों में शिक्षण कर सकते हैं, शैक्षिक संस्थानों में प्रशिक्षण दे सकते हैं या शैक्षणिक सामगरी और पाठिक्रम विकास में योगदान दे सकते हैं। कुछ शिक्षक शैक्षणिक अनुसंधान में भी सनलगन हो सकते हैं या उच्च शिक्षा के लिए आगे की पढ़ाई कर सकते हैं। अंत में बीएड कार्यक्रम समाज के निर्माण में शिक्षकों की भूमिका को मजबूत बनाता है। यह उन्हें न केवल ज्ञान के प्रसारक के रूप में तैयार करता है बलकि एक मार्गदर्शक, सलाहकार और प्रेरक के रूप में भी उनकी पहचान बनाता है। बीएड धारक शिक्षक, शैक शिक नीतियों और प्रक्रियाओं में योगदान देने के लिए भी योग्य होते हैं, जिससे वे शिक्षा के क्षित्र में सुधार और नवाचार के अग्रदूत बन सकते हैं। इस पाठ्यक्रम का एक और महत्वपूर्ण पहलू शिक्षकों को जीवन कौशल शिक्षन के लिए सशक्त बनाना है। ये कौशल जैसे की समस्या समाधान, टीम वर्क और आत्म प्रबंधन छात्रों को उनके समग्र विकास के लिए तयार करते हैं। बिएट पाठ्यक्रम शिक्षकों को यह भी सिखाता है कि वे कैसे तकनीक का उप्योग करते हुए शिक्षा को अधिक प्रभावी और सुलब बना सकते हैं। सामाजिक जिम्मेदारी के संदर्भ में B.8 पाठ्यक्रम शिक्षकों को सिखाता है कि कैसे वे समाज के प्रति उत्तरदाई हों और शैक्षणिक न्याय और समानता के मूल्यों को बढ़ावा दें। इस तरह के प्रशिक्षण से शिक्षक नए पीढ़ी के नागरिकों को तयार करने में सक्षम होते हैं, जो सचेत, समवेदनशील और सकारात्मक सामाजिक परिवर्तन के लिए योगदान देने में सक्षम होते हैं। बीएट कार्यक्रम इस प्रकार न केवल शिक्षकों को शैक्षिक क्षेत्र में सिद्धस्त बनाता है, बलकि उन्हें समाज के प्रती एक जिम्मेदार और प्रेरणा दायक नेता के रूप में भी गड़ता है। बीएट के चात्र नवीन शिक्षन विधियों और मूल्यांकन तकनीकों में प्रशिक्षित होते हैं, जो उन्हें विभिन प्रकार की शैक्षनिक आवश्यक्ताओं और शैलियों को समझने और उन्हें लागू करने में सक्षम बनाता है। इस से वे विविधता पूर्ण और समावेशी शिक्षा का प्रसार कर सकते हैं, जिससे सभी चात्रों के लिए सीखने के अवसर सुनिश्चित होते हैं। बीएट कार्यक्रम अनुसंधान आधारित शिक्षन को भी महत्व देता है। शिक्षक अनुसंधान के महत्व को समझते हैं और यह जानते हैं कि कैसे नए घ्यान को खोजने, उसका आकलन करने और उसे कक्षा में लागू करने के लिए अनुसंधान करना है। अन्त में बीएट पाठ्यक्रम शिक्षकों को समाज में बदलाव लाने के लिए शिक्षा की शक्ति का उपयोग करने के लिए सशक्त बनाता है। वे शिक्षा के माध्यम से आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक विकास को बढ़ावा देने में सक्षम होते हैं। बीएट धारक शिक्षकों, इस प्रकार समाज के लिए एक बहुमूल्य संसाधन होते हैं जो शिक्षा के माध्यम से सकारात्मक परिवर्तन की दिशा में कार्य करते हैं। बीएड कार्यक्रम के माध्यम से शिक्षक विद्ध्यार्थियों में नैतिक मूल्यों और समाज के प्रति जवाब देही की भावना का संचार करते हैं। यह उन्हें व्यक्तिगत और पेशेवर रूप से विक्षित होने के साथ साथ समाज के प्रति सकारात्मक योगदान देने की क्षमता प्रदान करता है। इस प्रकार बीएड कार्यक्रम न केवल शिक्षकों को विशय ज्ञान और शिक्षन कौशल प्रदान करता है, बलकि उन्हें जीवन भर सीखने और अध्यापन के प्रति समर्पित रहने की प्रेरना भी देता है। इसमें शामिल विविध प्रकार के प्रशिक्षन और अनुभव उन्हें एक विविध और बदलती हुई दुनिया में प्रभावी शिक्षक बनने में सहायता करते हैं। इस तरह बिएड करने वाले व्यक्ति अपने विद्यार्थियों को सिर्फ घ्यान ही नहीं देते, बलकि उन्हें जीवन के लिए आवश्यक कौशल और मूल्य भी सिखाते हैं। यही कारण है कि बिएड धारक शिक्षक समाज के लिए एक मजबूत आधार स्तंभ के रूप में कार्य करते हैं।